सवाल नंबर चार, किसी आयताकार हॉल के फर्श का परिमाप अढ़ाई सौ मीटर है। यदि दस रुपये प्रति वर्ग मीटर की दर से चारों दीवारों पर पेंट कराने की लागत पंद्रह हज़ार रुपया है तो इस हॉल की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। देखिए, यह एक आयताकार हॉल है, ठीक है, और हॉल के फर्श का परिमाप आपको दिया हुआ है। यहाँ देखिए, फर्श होता है ये वाला, जो नीचे वाला रहता है इसको बोलते हैं फर्श, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जो आयताकार हॉल है इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई को हम मान लेंगे, ठीक है। तो हम मान लेंगे कि लंबाई है एल मीटर, चौड़ाई है बी मीटर और ऊंचाई है एच मीटर। ये सबसे पहले मानेंगे। तो सवाल में देखिए कहता है कि हॉल के फर्श का परिमाप, तो फर्श है आयताकार, यानी कि आयत का परिमाप आपको दिया हुआ है। तो हम जानते हैं कि आयत का जो परिमाप होता है वो टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई होता है, यानी कि इतना बराबर दिया हुआ है अढ़ाई सौ मीटर। अब यहाँ पे देखिए कहता है कि पंद्रह हज़ार रुपया खर्चा है, किसमें खर्चा हुआ है, तो चारों दीवारों पर पेंट कराने का। तो ये चारों दीवारों का क्षेत्रफल हम एक सूत्र आपको बताए हैं कि टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई गुना ऊंचाई होता है, ठीक है। चारों दीवारों का जो क्षेत्रफल होता है उसका ये सूत्र होता है। तो इस क्षेत्रफल का जो है ये लागत दिया हुआ है। देखिए पंद्रह हज़ार रुपया कुल लागत है और कहता है कि एक वर्ग मीटर का खर्चा है दस रुपया, तो कुल खर्चा में एक वर्ग मीटर के जो खर्चा उसे भाग देंगे तो इसका कितना क्षेत्रफल है चारों दीवारों का ये निकल के आ जाएगा। तो एक से एक जीरो कट गया तो बचा कितना पंद्रह सौ, यानी कि ये जो कमरा के चारों दीवारों का जो क्षेत्रफल है वो है पंद्रह सौ वर्ग मीटर, ठीक है। तो ये दोनों दिया हुआ है आपको और ऊंचाई इसका निकालना है। देखिए सवाल नंबर चार, सबसे पहले मान लेते हैं कि माना आयताकार हॉल की लंबाई एल मीटर, चौड़ाई बी मीटर तथा ऊंचाई एच मीटर है, एच मीटर है। अब यहाँ पे लिखेंगे कि चूंकि हॉल के फर्श का परिमाप परिमाप कितना है तो अढ़ाई सौ मीटर है, ठीक है। तो हॉल का फर्श है आयताकार, यानी कि आयत का परिमाप दिया हुआ है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई इतना बराबर है अढ़ाई सौ। देखिए दो से ही अढ़ाई सौ कट जाएगा एक सौ पच्चीस बार में, यानी कि लंबाई प्लस चौड़ाई इतना बराबर एक सौ पच्चीस मीटर है। यहाँ लिखेंगे कि कमरे के चारों दीवारों का क्षेत्रफल, चारों दीवारों का क्षेत्रफल कितना होगा? तो टोटल खर्चा हुआ है पंद्रह हज़ार और एक वर्ग मीटर पेंट करने में दस रुपया खर्चा है, तो दस से भागा देंगे। देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गया, यानी कि पंद्रह सौ वर्ग मीटर कमरे के चारों दीवारों का क्षेत्रफल है। ठीक है, अब देखिए कमरे के चारों दीवारों का क्षेत्रफल, इसका एक फार्मूला होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई गुना ऊंचाई, इतना बराबर आपको है पंद्रह सौ। ठीक है, देखिए दो इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, लंबाई प्लस चौड़ाई, इसका मान है एक सौ पच्चीस, तो इसके जगह पे हम लिखेंगे एक सौ पच्चीस गुना ऊंचाई, ऊंचाई को हमने एच मीटर माना है, इतना बराबर है पंद्रह सौ। ठीक है, अब इन दोनों को इधर ला के बटा में कर देंगे, इधर बचेगा एच पंद्रह सौ बटा दो गुना एक सौ पच्चीस। यहाँ लिखेंगे कि कमरे के चारों दीवारों का क्षेत्रफल, चारों दीवारों का क्षेत्रफल कितना होगा? तो टोटल खर्चा हुआ है पंद्रह हज़ार और एक वर्ग मीटर पेंट करने में दस रुपया खर्चा है, तो दस से भागा देंगे। देखिए एक जीरो से एक जीरो कट गया, यानी कि पंद्रह सौ वर्ग मीटर कमरे के चारों दीवारों का क्षेत्रफल है। ठीक है, अब देखिए कमरे के चारों दीवारों का क्षेत्रफल, इसका एक फार्मूला होता है टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई गुना ऊंचाई, इतना बराबर आपको है पंद्रह सौ। ठीक है, देखिए दो इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, लंबाई प्लस चौड़ाई, इसका मान है एक सौ पच्चीस, तो इसके जगह पे हम लिखेंगे एक सौ पच्चीस गुना ऊंचाई, ऊंचाई को हमने एच मीटर माना है, इतना बराबर है पंद्रह सौ। ठीक है, अब इन दोनों को इधर ला के बटा में कर देंगे, इधर बचेगा एच पंद्रह सौ बटा दो गुना एक सौ पच्चीस। देखिए दो से पंद्रह सौ को काटेंगे तो साढ़े सात सौ बार में पूरा पूरा कटेगा, पंद्रह सौ को दो से भागा देंगे तो साढ़े सात सौ होगा, और एक सौ पच्चीस से साढ़े सात सौ को आप काटेंगे तो छः बार में पूरा पूरा कट जाएगा, यानी कि एच का मान आ गया है छः। तो लास्ट में यहाँ पे लिखेंगे, तो यहाँ देखिए लिखेंगे कि अतः हॉल की ऊंचाई कितनी है, तो छः मीटर है। ठीक है, ये आपका आंसर हो गया।
देखिए सवाल नंबर चार को थोड़ा सा और हम विश्लेषण करते हैं। जैसे मान लीजिए कि ये आपका घर का एक दीवार है और दीवार की लंबाई दस मीटर है, चौड़ाई भी दस मीटर है, तो इस दीवार का क्षेत्रफल कितना होगा? तो दीवार का क्षेत्रफल हो जाएगा लंबाई गुना चौड़ाई, यानी कि सौ वर्ग मीटर। ठीक है, इस दीवार का क्षेत्रफल कितना हो गया? सौ वर्ग मीटर। आप इस दीवार को पेंट कराना चाहते हैं, ठीक है, तो आप मिस्त्री के पास गए, मिस्त्री बोलता है कि एक वर्ग मीटर को पेंट करने में हम पाँच रुपया लेंगे। ठीक है, एक वर्ग मीटर को पेंट करने में हम पाँच रुपया लेंगे। तो आप बोले ठीक हम देंगे। तो मिस्त्री को कितना रुपया देना पड़ेगा टोटल खर्चे? यहाँ देखिए टोटल रुपया कितना हम देंगे मिस्त्री को अगर पेंट कर देता है दीवार को तो, तो टोटल है सौ वर्ग मीटर और हम बात किए हैं कि एक वर्ग मीटर का कीमत है पाँच रुपया, यानी कि उस मिस्त्री को देना होगा पाँच सौ रुपया। ठीक है, पाँच सौ देंगे वो पूरा पेंट करके चल जाएगा। तो चार नंबर सवाल में आपको कुल खर्च दिया हुआ था, देखिए ये कुल खर्च है, और जो बात हुआ है आपसे कि एक वर्ग मीटर को पेंट करने में पाँच रुपया खर्च है, ये आपको दिया हुआ है और ये दिया हुआ है, तो इसका क्षेत्रफल कितना है ये आपको निकालना था सवाल में, तो वही हम निकाले हैं। तो कैसे निकालेंगे क्षेत्रफल? तो जो कुल खर्च हुआ है उसमें जो हम बात किए हैं कि एक वर्ग मीटर के पाँच रुपये जो रेट लगाए हैं उस रेट से हमको भाग देना होगा। तो देखिए भाग लगा, भाग देंगे तो कितना आया सौ। तो देखिए कितना क्षेत्रफल है, सौ वर्ग मीटर है। तो यही करना था सवाल में, आपको पूरा खर्चा दिया हुआ था और रेट दिया हुआ था, आपको क्षेत्रफल निकालना था। तो कुल खर्चा में रेट से भाग दे दिए तो कितना क्षेत्रफल है वो निकल जाएगा। ठीक है।